आज हम बात करने वाले हैं कि आप क्रोम ब्राउज़र में किसी पेज को हिंदी में ट्रांसलेट कैसे कर सकते हैं, आइए जानते हैं। तो इसके लिए आप अपने फ़ोन में क्रोम ब्राउज़र को ओपन करिए और ओपन करने के बाद ऊपर तीन डॉट पे क्लिक करिए। क्लिक करने के बाद अब यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा नीचे सेटिंग्स का, सेटिंग्स पे क्लिक करिए। क्रोम ब्राउज़र की सेटिंग्स में आने के बाद आपको अब नीचे स्क्रॉल करके एक ऑप्शन मिलेगा लैंग्वेजेस का, इस पे क्लिक करिए। जैसे ही क्लिक करेंगे अब ऐसा इंटरफेस आएगा, नीचे स्क्रॉल करिए और अब नीचे ऑप्शन आएगा यहाँ पर ये वाला offer to send pages in other languages to Google Translate, इस ऑप्शन को चालू करिए यानी कि ऑन करिए। अब नीचे स्क्रॉल करके एडवांस का एक ऑप्शन आएगा, इस पर क्लिक करिए। ट्रांसलेट इनटू this language पे क्लिक करिए। अगर आपका ऑलरेडी हिंदी सेलेक्ट है तो आप बैक आ सकते हैं, अगर सेलेक्ट नहीं है तो इस पर क्लिक करके हिंदी पे क्लिक करके हिंदी सेलेक्ट करिए। अब यहाँ पर बैक आ जाइए। अब उस पेज को ओपन करिए जिसको आपको हिंदी में ट्रांसलेट करना है। तो सर्च पे क्लिक करेंगे और जैसे कि हम एक पेज ओपन करेंगे, एक आर्टिकल ओपन करेंगे। अब जब आप आर्टिकल को ओपन कर लेंगे तो ऑटोमेटिकली नीचे ट्रांसलेट करने का ऑप्शन आ जाएगा। अगर नहीं आएगा तो ऊपर तीन डॉट पे क्लिक करेंगे, ट्रांसलेट पे क्लिक करिए और ये वाला ऑप्शन आएगा नीचे। अब यहाँ पर देख सकते हैं जो लैंग्वेज आपने ऐड की होगी, जैसे कि हिंदी में हम ट्रांसलेट करेंगे तो हिंदी पे क्लिक करिए, थोड़ा सा वेट करिए और आप देख सकते हैं आपका ये पेज, ये आर्टिकल हिंदी में ट्रांसलेट हो जाएगा। तो देख सकते हैं यहाँ पर आप किसी और लैंग्वेज में भी कर सकते हैं, आपको वहाँ से उस लैंग्वेज को ऐड करना होगा जहाँ से हमने हिंदी को सेलेक्ट किया है। तो पूरा पेज आपका जो होगा आर्टिकल वो पूरा हिंदी में ट्रांसलेट हो जाएगा। तो इस तरह से क्रोम ब्राउज़र में आप किसी पेज को हिंदी में ट्रांसलेट कर सकते हैं। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।